दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब ठीक हो। सभी बच्चों के एग्ज़ाम नज़दीक आए हैं, ऐसे में स्ट्रेस होना भी स्वाभाविक है। अच्छा परफॉर्मेंस करने और अच्छे नंबर लाने के प्रेशर में कई लोग एग्ज़ाम के टाइम में तनाव के शिकार हो जाते हैं। लेकिन ये आप पर निर्भर करता है कि आप तनाव को अपने ऊपर कितना हावी होने देते हैं। मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा स्ट्रेस तो आपको अच्छा परफॉर्म करने के लिए प्रोत्साहित करता है, लेकिन ज़्यादा स्ट्रेस आपकी परफॉर्मेंस के साथ सेहत पर भी असर डाल सकता है। मैं आपको कुछ टिप्स बता देता हूँ जिन्हें फॉलो करके आप एग्ज़ाम में स्ट्रेस से दूर रहेंगे। टहला करो। हमेशा एक जगह बैठकर प्रेशर में सिर्फ पढ़ाई करने से दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। एग्ज़ाम के समय में दिमाग को थोड़ा आराम देना भी ज़रूरी होता है, इसीलिए बीच-बीच में थोड़ा टहल लिया करो। मैं आपको बता दूं, टहलने से आपका मूड फ्रेश होता है, दिमाग को सुकून मिलता है और आप ज़्यादा ध्यान लगाकर पढ़ाई कर पाते हैं। स्टडी प्लान बनाओ। जो बच्चे एग्ज़ाम में पहले एक स्टडी प्लान बनाते हैं उनको एग्ज़ाम के समय में ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होता है। प्लान करके पढ़ाई करने से कम समय में ज़्यादा और सही तरीके से पढ़ाई आप कर पाते हैं। पूरी नींद लो। एग्ज़ाम के समय में नींद आपकी सबसे बड़ी समस्या होती है। एग्ज़ाम के प्रेशर और ज़्यादा पढ़ाई के कारण कई लोग एग्ज़ाम के समय ठीक तरह से सो नहीं पाते हैं। इससे सेहत पर बुरा असर पड़ता है, लेकिन अच्छी नींद लेने से दिमाग फ्रेश रहता है और आप लंबे समय तक किसी भी चीज़ को याद रख पाते हैं। दोस्तों और फैमिली से बात करें। अगर आप स्ट्रेस को अपने ऊपर हावी होने देंगे तो यह आपकी सेहत पर बुरा असर डाल सकता है। एग्ज़ाम के समय में बीमार होने से आपकी साल भर की मेहनत खराब हो सकती है। इसलिए एग्ज़ाम के समय दोस्तों और परिवारों के लोगों के साथ अपनी समस्याएं ज़रूर शेयर करते रहे। इससे आपका स्ट्रेस कम हो जाएगा और आप पढ़ाई में मन लगा सकेंगे।
डाइट का ध्यान रखें। एग्ज़ाम के समय एक हेल्दी डाइट फॉलो करना बेहद ज़रूरी है। एग्ज़ाम के समय ज़्यादा से ज़्यादा डार्क चॉकलेट, ब्लूबेरी, बादाम आदि चीज़ें खाएं। इससे आपका स्ट्रेस कम हो जाएगा। ग्रीन टी या Black टी का भी सेवन कर सकते हैं। इनके सेवन से शरीर में चुस्ती बनी रहती है और आप बिना स्ट्रेस पढ़ाई कर सकते हैं। दोस्तों, पढ़ाई के समय आप में आपको कौन-कौन सी समस्याएं आती है उसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।